नमस्कार, मैं हूं कौशलेंद्र प्रियदर्शी, आप देख रहे हैं News4Nation. आज बिहार की सियासत में एक बड़ा घटनाक्रम हुआ है। मांझी ने जहां कुछ ही दिन पहले नीतीश का साथ छोड़ा था और ये कयास लगाया जा रहा था कि मांझी अब जाएंगे कहां। कल भी मैंने कहा था कि ये दल तीन टांग पे खड़े हैं, आखिर दो टांग पर कब खड़े होंगे। फिफ्टी फिफ्टी का कयास लगाया जा रहा था कि मोल भाव ठोक बजाकर करेंगे, उसके बाद जाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। मांझी भी जल्दबाजी में थे, कोई न कोई बड़े पेड़ की छाया उन्हें चाहिए था और दोनों बाप बेटे यानी जीतन राम मांझी बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री और संतोष मांझी दोनों दिल्ली निकल गए। आज दिल्ली में हालांकि पहले यह कहा जा रहा था कि अभी मुलाकात नहीं होगी, लेकिन समय भी मिला और मुलाकात भी हुई। मुलाकात भी अच्छी खासी देर, मतलब नित्यानंद राय जिन पर जिम्मेवारी है यहाँ के साथी दलों को धीरे धीरे साथ में लाने का 2024 के चुनाव से पहले, तो उस जिम्मेवारी को नित्यानंद राय ने निभाते हुए मांझी की मुलाकात Amit Shah से करवा दी। देखिए, नड्डा भले ही अध्यक्ष हैं, लेकिन फिलहाल के दिनों में ज़्यादातर मामलों में जो संगठनात्मक मामला है उसमें Amit Shah सीधे हस्तक्षेप कर रहे हैं। मसला बिहार का है, इससे पहले भी Amit Shah बिहार आ चुके हैं और इस ताक में थे कि नीतीश कुमार के साथ रहने वाले लोग धीरे धीरे कैसे इनसे अलग हों। उसमें उन्हें सफलता मिली और मांझी को जब नीतीश अपनी पीच पर खेलने को बाध्य करने लगे तो मांझी ने किनारा कर लिया और फिर आज उनकी मुलाकात Amit Shah से हो गई। अब बड़ा सवाल है कि क्या Amit Shah से मुलाकात हुई तो मांझी ने कोई डील कर लिया? क्या मांझी गवर्नर बनेंगे? क्या मांझी को कितनी सीटें मिलेंगी? हम आखिर कितनी सीटों पर लड़ेगी? ये लगातार कई लोगों के द्वारा अलग-अलग तरीके से प्रचारित प्रसारित किया जा रहा है, लेकिन इसमें असली सच्चाई है क्या, हम आपको बताते हैं। क्या मांझी की कोई डील फाइनल हो गई? ऐसा ऐसा है? इसमें कोई दम है इस बात में? 2024 के चुनाव से पहले पानी बहना बहुत बाकी है।
तो सवाल है कि मांझी करने क्या गए थे? क्या इस मुलाकात से बात पूरी तरह बन गई? नहीं, ऐसा नहीं है। हम उसी बातचीत का पूरा खुलासा कर रहे हैं जो हमारे सूत्र बता रहे हैं। तो आप समझिए कि कैसे मांझी वहां गए और उनकी मुलाकात लंबी हुई है। दोनों पिता पुत्र बैठते हैं और Amit Shah से मुलाकात होती है। इस मुलाकात के दौरान आखिर बात क्या हुई, आप ऐसे समझ लें कि ये पहली मुलाकात थी और पहली मुलाकात में ना कोई गवर्नर की बात हुई, ना कोई वैसी डील हुई कि हम आपको इतने सीटों पर लड़ा देंगे। ये मतलब बिल्कुल स्पष्ट है। मांझी निकल कर के भी और संतोष मांझी में निकलकर क्या कहा, वो उन बातों को आप सुन चुके हैं, हमारे रिपोर्टर्स आप तक पहुंचा चुके हैं। लेकिन अंदर जो बात हुई, जो सूत्र बता रहे हैं, उसमें Amit Shah के द्वारा ऐसी कोई, ऐसा कोई वादा नहीं किया गया जिसमें मांझी को इतनी सीटें दी जाएंगी या मांझी को गवर्नर बनाया जाएगा। मांझी आने वाले समय में क्या करेंगे इस पर भी मांझी को तय करना है। लेकिन एक साइकोलॉजिकली मनोवैज्ञानिक फायदा जो चुनाव से पहले होता है कि इतने दल हमारे साथ हैं और मुसहरों का जो वोट का बड़ा प्रतिशत है बिहार के अंदर, बड़ा नहीं कह सकते, 21 लाख जो प्रतिशत है, वो एक मनोवैज्ञानिक तौर पे कैसे एनडीए की तरफ मूव करे। दलितों के नेता के तौर पे मांझी जाने जाते हैं। तो तमाम बिहार की परिस्थितियों पर Amit Shah ने मांझी से लंबी बातचीत की। उस दौरान वहां नित्यानंद राय भी मौजूद रहे, संतोष मांझी भी मौजूद रहे। लेकिन अभी आगे जो बात होगी जिसमें कितनी सीटें दी जाएंगी ये तो वक्त बताएगा, ये तो अंतिम दौर में तय होता है। आप कई चुनाव देख चुके हैं, कई चुनाव में अंतिम दौर में मीटिंग होती है और मीटिंग के दौरान यह तय होता है, उसमें उतार चढ़ाव होता है, मोल भाव होता है और उसके बाद सामाजिक समीकरणों को देखा जाता है, उसके बाद यह तय होता है कि आखिर किसको कितनी सीटें दी जाए। तो Amit Shah चूंकि एक बहुत ही मंजे हुए खिलाड़ी हैं, कई चुनाव जीत चुके हैं, इन सारी चीज़ों को देखते हुए बिहार को, बिहार का अच्छा खासा उन्हें मतलब नॉलेज है, तो इस हिसाब से मांझी की हैसियत को वो भी तौलेंगे। लेकिन मांझी के लिए सबसे सुकून की बात यह रही कि भाई जब हम एक तरफ से हट चुके हैं तो एक तरफ से तो कोई शक्ति चाहिए, पावर चाहिए, जहां से हमें एनर्जी मिलता रहे। तो एनर्जी उन्हें आज मिल गई है, संरक्षण भी एक बड़े दल का मिल गया है, मतलब न इधर के न उधर के वाली स्थिति नहीं रही।
मतलब एक घाट पर उन्होंने अपना पैर जमा लिया है कि हाँ भाई, हम आपके साथ हैं। वादा तोड़ा उन्होंने, कल तक कहते थे कि नीतीश के समर्थन में है, लेकिन अब तो बिल्कुल स्पष्ट हो गया, मांझी अब एनडीए के समर्थन में कूद गए हैं। लेकिन इसके एवज में एकदम साफ साफ बता दें कि किसी तरह की कोई डीलिंग इस मीटिंग के दौरान मांझी और Amit Shah के बीच नहीं हुई है, ना सीटों पर ना गवर्नर बनाने पर। बात सिर्फ हुई है कि हम, हाँ, मांझी ने अपनी बात जरूर रखी है, उन्होंने दलितों की बात जरूर रखी है, अपनी स्थिति को रखा है, अपनी पार्टी की स्थिति को रखा है और बिहार की स्थिति को भी रखा है। चूंकि मांझी मुख्यमंत्री रह चुके हैं, बरसों से नेता हैं, तैंतालीस साल से लगातार सक्रिय राजनीति में हैं, तो जाहिर सी बात है Amit Shah ने भी इनकी बातों को सुना, गौर से सुना। तीस से चालीस मिनट की लंबी बातचीत हुई, तो आप समझ समझ रहे होंगे कि कैसी बातचीत होगी। पूरे पूरी पूरे तौर पे परिस्थितियों पे बात, राजनीतिक परिस्थितियों पे बात हुई। हाँ, सियासी समीकरण पे कोई बातचीत नहीं हुई। एकदम ये अंदर की खबर है, इसे गांठ बांध लें। हाँ, शुरुआत हो चुकी है इन दोनों के बीच समीकरण की, सियासत की। आने वाले समय में धीरे धीरे, अभी तो जून का महीना है, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, अभी लंबा समय है तो, लेकिन ये आश्वासन जरूर मिल गया है कि आप घबराइए नहीं, आपके अनुसार ही सब कुछ होगा। Amit Shah ने यह कहा है। जाहिर सी बात है कि आश्वासन मिला है और आश्वासन के सहारे अब मांझी की राजनीति आगे निकल गई है।